यूपी में बारिश का कहर जारी है, जहां एक ओर कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं, वहीं दूसरी ओर घर गिरने से कई लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। ये तस्वीरें हैं Kannauj और mirzapur की, जहां बारिश के चलते मकान ढहने से अफरा तफरी मच गई। Kannauj में जहां एक बच्चे की मौत हो गई।
ये कल शाम पाँच बजे की बात है। एक राम गोपाल हैं, उनका कच्चा मकान था, उसकी दीवार गिर गई बरसात के कारण, जिसमें उसके दो बच्चे दब गए थे। एक बच्चे को सकुशल सही सलामत निकाल लिया और एक की मौत हो गई।
वहीं लगातार बारिश के चलते varansi, gazipur और Lakhimpur खीरी में बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से तेज बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। varansi में गंगा के रौद्र रूप को देखते हुए जिला प्रशासन ने तटवर्ती इलाकों में चेतावनी जारी कर दी है। पलायन जैसी स्थिति बन गई है।
अचानक बाढ़ आने से यहाँ के लोगों को काफ़ी दिक्कत हो रही है। लोग अब घर खाली करके यहाँ से जाना शुरू कर दिए हैं और साथ साथ सीवर का भी जो पानी ओवरफ्लो करने लगा है, लोगों के घर में गंदगी फैल रही है और यहाँ पर प्रशासन द्वारा अभी तक कोई सुविधा नहीं दी गई है जिससे जनता को राहत मिल सके। यहाँ से उस पार इस पार आने वाले लोगों को भी नाव की सुविधा नहीं है।
Lakhimpur खीरी में बाढ़ और कटान के चलते सैकड़ों हेक्टेयर खेती तबाह हो रही है। सीएम के निर्देश के बाद प्रभारी मंत्री गुलाब देवी जिले के बाढ़ और कटानग्रस्त इलाकों का दौरा भी किया।
मैंने ऐसे संगीन क्षेत्रों में जा जाकर खुद में देखा है, जहाँ प्रशासन ले जाने में भी हिचक रहा था, वहाँ भी मैं गई हूँ और मैंने देखा है कि सारी चीज़ें मैंने खुद वितरण की है, हर चीज़ पहुँच रही है।
gazipur में तेज बारिश से गंगा सहायक नदियां समेत उफान पर चल रही हैं, जिसको देखते हुए प्रशासन हाई अलर्ट पर है। जिलाधिकारी ने जनपद के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का जायजा ले रहे हैं। बता दें कि सूबे की बाढ़ नियंत्रण राज्य मंत्री स्वाति सिंह ने शुक्रवार को sitapur में बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा किया। इस दौरान वे बाढ़ पीड़ित परिवारों से मिली और जनता की हर संभव मदद का आश्वासन दिया। Bureau report, Punjab Kesari TV.